देश में 5G स्पेक्ट्रम नीलामी की तैयारी शुरू हो चुकी है और नीलामी में भाग लेने वाली कंपनियों ने शुरुआती डिपॉजिट जमा करा दिया है। रिलायंस जियो ने सबसे ज़्यादा चौदह हज़ार करोड़ रुपए डिपॉजिट जमा कराया, जो दर्शाता है कि जियो सबसे ज़्यादा स्पेक्ट्रम खरीदने के लिए बोली लगाएगी। जियो के अलावा भारती एयरटेल ने 5500 करोड़ रुपए और वोडाफोन आइडिया ने 2200 करोड़ रुपए डिपॉजिट कराए हैं। इसके अलावा अडानी नेटवर्क की तरफ से 100 करोड़ रुपए का डिपॉजिट जमा किया गया है। सर, अडानी की बिड क्या दर्शाती है? 100 करोड़ रुपए जमा किए गए हैं,
कम से कम अडानी की बिड ये तो नहीं दर्शाती कि अडानी पूरे भारत में में मोबिलिटी की योजना पर काम कर रहे हैं।
काम कर रहे हैं,
जो बात हम पहले से money central में चर्चा में दर्शकों को बताते रहे हैं कि अडानी ने फिलहाल अभी अपने आप को इंटरप्राइज 5G network यानी कंपनियों कॉर्पोरेट्स को कैप्टिव नेटवर्क तक सीमित रखने की बात कही है। तो जो बिड बिड के लिए उन्होंने पैसा डाला है वो 100 करोड़ रुपए रखा है और बिडिंग के लिए जो वाचेस्ट रखी है कि मान लीजिए अगर कीमतें ऊपर जाती हैं तो 900 करोड़ रुपए के आसपास की वाचेस्ट बनाकर रखी है, 900 करोड़ रुपए के आसपास और बिड तक वो ले जा सकते हैं। सबसे बड़ा हिस्सा रिलायंस ने डाला है क्योंकि रिलायंस को पैन इंडिया नेटवर्क चाहिए। आ, इनकी तुलना में वोडाफोन और भारती एयरटेल के पास पहले से नेटवर्क उपलब्ध है, तो उन्हें अपने नेटवर्क को 5G पर अपग्रेड करने के लिए छोटे छोटे बैंड्स और स्लाइसेस चाहिए। लेकिन जिस तरीके की बिडिंग आई है, जिस तरीके की आ, जिस तरीके का पैसा अलग से बिडिंग के लिए रखा गया है, उससे एक संकेत तो मिल रहा है कि इस बार भी स्पेक्ट्रम बेचने का लक्ष्य पूरा नहीं होगा और सरकार को को स्पेक्ट्रम से पूरी राशि शायद नहीं मिलेगी।
नहीं होगा।
चार सौ नौ लाख करोड़ रुपए के आसपास की आ, की उम्मीद थी शायद सरकार को मिलने की, लेकिन दो लाख करोड़ रुपए से से ज़्यादा की का राजस्व इस स्पेक्ट्रम ऑक्शन से मिलने की गुंजाइश नहीं दिख रही है।
इस बार भी स्पेक्ट्रम आपको लगता है फिर अनबिका रह जाएगा?
काफ़ी बड़ा हिस्सा अनबिका रह जाएगा। और पिछले तीन चार बार तीन चार बार से हम देख रहे हैं शुभम की एक बड़ा हिस्सा स्पेक्ट्रम का अनबिका रह रहा है। और दूसरी एक और चीज़ है कि इकोनॉमी स्लो डाउन के मोड में है, डिमांड डेटा की थोड़ी कम हो रही है, तो कंपनियां और भी आ, भी कम स्पेक्ट्रम लेने की कोशिश करेंगी। बाजार में प्रतिस्पर्धा भी सीमित है। अगर अडानी नहीं आए होते, और अडानी ने इस संकेत के साथ यह भी संकेत कर दिया कि अडानी बाजार में स्पेक्ट्रम की प्रतिस्पर्धा को बहुत ज़्यादा बढ़ाना नहीं चाहते हैं।
नहीं जाते।
अगर अडानी तीसरे प्लेयर के तौर पर नहीं आए होते तो ये मूलतः दो कंपनियों की लड़ाई का, का बाजार रह जाता, जिसमें कि वोडाफोन एक छोटा हिस्सा लेकर रहता। तो इसलिए वो होड़, वो प्रतिस्पर्धा नहीं दिख रही है। इसके बाद भी कि टीआरआई ने और सरकार ने मिलकर स्पेक्ट्रम की कीमतों में कमी की थी और में रियायत दी थी।